कि ये जो कंट्रोल अगर करेंगे और फॉरेनर्स अपना पैसा लगाने की कोशिश करके जो ये करेंगे तो ये एक जैसा ईस्ट इंडिया कंपनी यहाँ पर इन्वेस्ट करके पूरे देश को उन्होंने अपना हुकूमत चलाया और डेढ़ साल कम से कम 150 साल उन्होंने हुकूमत की। वैसा ही वेस्ट इंडिया कंपनीज के लोग भी थोड़े हैं इधर, वो गुजरात के, वो भी प्राइवेटाइजेशन पे बहुत विश्वास रखने वाले हैं। उनको मदद करने के लिए मोदी साहब हमेशा ऐसे कानून लाते हैं। और ये, ये जो है इंश्योरेंस एक ही उसमें फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट के नाम से जो डिसइन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, सिर्फ एक सेक्टर में नहीं, वो रेल में आ रहा है, रोड में आ रहा है, उसके बाद होटल्स में आ रहा है, बैंक्स में आ रहा है, हर चीज़ में आ रहा है। और हर चीज़ में जो रिजर्वेशन मिलता था उस रिजर्वेशन को भी ख़त्म करने की एक चाल है। खास करके ओबीसी को, एससी एसटी को जो अश्योर्ड जॉब्स मिलते हैं उन जॉब को ख़त्म करने का एक तरीका है। इसीलिए फाइनेंस मिनिस्टर ने अपने एक लिस्ट में उन्होंने बताया कि कितने प्राइवेट कंपनीज हैं, कितने पब्लिक सेक्टर्स हैं, और उन्होंने ये बताया कि कितने नौकरियां प्राइवेट सेक्टर्स में हैं और कितने नौकरियां पब्लिक सेक्टर में हैं।